ग्यानेंद्र मौरत एहसीन समदा का मिश्रिक सीतापुर मिश्रिक सीतापुर होली परिक्रमा मेला में मिश्रिक नगर पाली का द्वारा दुकानदारों को दुकाने लगाने के लिए जगह चिन्नित करके दे दी जाती है और इस जगे का मिश्रिक नगरपाली का द्वारा परमिट रसी काट कर पैसा लिया जाता है इस मेले में दूर दूर से व्यापारी आकर के अपनी अपनी दुकाने लगाते हैं वहीं जहां सरकार के द्वारा होली मेले में आने वाले दुकंदारों का कोई भी समस्या ना होने पाए उसके लिए अथक प्रयास में जुटी है जब मोहन ने मिश्रिक नगरपालिका के अधिशाशी अधिकारी पर आरोप लगाते हुए कहा कि 20 वर्षों से उन्होंने 10 फिट जगे का परमिट काटा गया है जिसकी उनके पास रसीद है इसके बाबजूत उनको 2 फिट जगे दुकान लगाने के लिए दी गई है अब सबसे आपका जाम आप मेले में कितने सालros ददुकान लगा रही है पांचे साल कितने फिट आपको जगे दी जाती थी मेलम् दुकान लगाने के लिए आप की बार कितनी दी गई है दो फिट आप आपके जो कम जगे दी गई है उसको जितना आपकी रशीद कटी हुतनी आपको दी जाए आपका आप यहां कितने सालों दुकाने लगा रहे हैं कम से कम 20 साल से तो यहां पर्मिट कितनी जगे का मिलता है लोग कितने दुकाल का पर्मिट मिलता है जिसे मतलब यहां से दुकान मतलब बढ़ाई घटाई जाती है इसमें कोई एक फुट बढ़ा लेता है कोई तीन फुट बढ़ा लेता है रास्ता पंद्रा फुट की गटते हैं ज्यादा कट गए इस वज़े से आउट पर आला मोह रहा है यहां अच्छा और नगर पालिका से यह एक अनुरोद है कि सफाई अभ्यान लगा करा करके तब ज्यादा लेता है